नमस्ते दोस्तों मार्वल फ्लोरिंग जिते अंदर श्रमा में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए जो लेके आया हूँ चीज अगर आप टाइल्स का बिजनेस करना चाहते हैं तो पहले मैं आपको टाइल्स की जान कर देदूं और ये ओल सॉल मंडी में आपको बॉक्स क्या रेट में मिलेंगे तो देखिए चालू करते हैं सबसे पहले वाल टाइल्स तो इसमें 8 इंटू 12 की टाइल्स मिलेगी 10 इंटू 15 की मिलेगी 12 इंटू 18 की मिलेगी और 12 इंटू 24 की मिलेगी सबसे पहले लेते हैं 8 इंटू 12 ये ओडिनरी टाइल है ये आपको लगबग 72 रुपिस बॉक्स में हॉल्सॉल मार्केट में आपको अवेलेबल होगी इसमें 12 पीस आपको मिलेंगे और इसका जो वर्किंग एरिया रहेगा 8 फिट SFT इस बॉक्स में 8 SFT आएगी और इसका जो वेट है 7.2 kg इस बॉक्स का वेट रहेगा अब लेते हैं सेकेंड नंबर 10 इंटू 15 ये डिजिटिल टाइल है 105 रुपे इस्टिमेट प्राइस है इसकी बॉक्स मिल जाएगा आपको हॉल्सॉल मंडी में टाइल्स की हॉल्सॉल मंडी इसमें 8 पीस है 8 पीस आएगी आपके बॉक्स में और 8.33 SFT इसमें आपको एरिया कवर होगा और 1.5 केजिस में वेट आएगा और अब देखते हैं 10 इंटू 15 होगया 12 इंटू 18 देखते हैं ये एक बाई डिजिटिल टाइल है ये 135 रुपे बॉक्स इसकी प्राइस है इस्टिमेट प्राइस बता रहा हूँ है आपको 5-10 रुपे उपर निच्चे हो सकते है 6 पीस इसमें भी आएंगे और 9 फिट ये एरिया कवर करेगी और इसमें जो वेट आएगा वो 11 केजिका आपको मिलेगा ये और ये 12 इंटू चोईस 2 फिट बई 1 फिट की टाइल ये भी डिजिटल टाइल है 210 रुपे बॉक्स की इस्टिमेट प्राइस है और 5 पिस इसमें आएंगे और 10 SFT ये एरिया कवर करेगी और 14 केजिसका बेट रहेगा अब लेते हैं प्लोर टाइल्स ये सबी 1 फिट बई 1 फिट की टाइल्स के है तो चलिए सबसे पहले 1 फिट बई 1 फिट प्लेन टाइल्स 112 रुपे बॉक्स 10 पिस आएंगे और 10 पिट एरिया कवर करेगी और 11 केजी इसमें वेट रहेगा ए ए एन इसकीट 112 रुपे बॉक्स और 10 पिस आएंगे इसमें 10 फिट एरिया कवर करेगी और सबी में 11-11 केजी आएगा ये सबी में SP कलर AS कलर और 5 ये SP कलर 112 रुपे बॉक्स मिलेगा आपको और AS कलर 132 रुपे बॉक्स है और ये पंच जो लिकरगा वो 142 रुपे बॉक्स है ये सबी 10 पिस हैं और 10 SFT आपको एरिया कवर करेगी और 11 केजी इसमें वेट रहेगा अब लेता है पॉर्सलिन टाइल्स 2.2 की मिलेगी और इसकी जो मार्केट में जो प्राइस जाएगी स्टार्टिंग प्राइस 330 रुपे बॉक्स चार पीसिस में आएंगे 15.50 SFT आपको एरिया कवर करेगी है और 28 केजी समें वेट आएगा बॉक्स का अब लेता है विट्रिफाइट टाइल्स ये विट्रिफाइट टाइल्स अभी टू बाइट टू की है 24 इंची इंची इंटू 24 इंची सबी चोईश चोईश है सबसे पहले है नेनो टाइल्स ये 21 रुपे फिट इसकी कोश्ट है 4 टाइल्स आएगी 15.50 आपका वर कवर करेगी और 27 केजी इसका वेट रहेगा वोक्स का वेट बताराऊ मैं आपको सेकेंड लेते हैं चोईश इंटू चोईश डबल चाड लाइट 27 रुपे SFT इसकी प्राइज है 4 पीस है और 15.50 आपका अएरिया कवर करेगी और 28 केजी इसका वेट आएगा अब लेते हैं डबल चाड दार्क इसकी रेट आपको 31 रुपे स्कुराइज फिट अलस्वल मंडी में 4 पीस है इसमें भी आएंगे एक बॉक्स में 15.50 आपका अएरिया कवर करेगी और 28 केजी इसका वेट आएगा अब लेते हैं PG VT टाइल्स ये आपको 27 रुपे स्कुराइज फिट में मिलेगी और 4 पीस इसमें भी आएंगे और 15.50 स्कुराइज फिट ये एरिया कवर करेगी और 30 केजी इसका वेट रहेगा अब लेते हैं वपस चोईस इंटो चोईस GVT टाइल्स इसकी 27 रुपे प्राइज है 4 पीस इसमें आएंगे 15.50 स्कुराइज फिट आपको एरिया कवर करेगी और 30 केजी इसका वेट रहेगा अब लेते हैं पार्किंग टाइल्स पार्किंग टाइल्स में 12 इंटो बारा याने एक फिट ये और्डनी टाइल्स है 155 रुपे बोक्स है इसमें 10 पीस आएंगे 10 पिट एरिया कवर करेगी और 16 केजी इसका वेट होगा सेकेंड नमबर ये डिजिटल है 155 रुपे बोक्स है 8 पिस इसमें आएंगे 8 स्क्वार फिट आपकी एरिया कवर करेगी और 13 केजी इसमें वेट रहेगा अब थर्ड लेते हैं 16 इंटो 16 ये भी डिजिटल टाइल्स है 220 रुपे बोक्स है 5 पिस आएंगे इसके अंदर और 9 पिस इसमें आएंगे और एरिया कवर करेगी जो 162 स्क्वार फिट आपका एरिया कवर करेगी और इसका जो वेट आएगा वो 39 केजी वेट आएगा इन सभी में आपका जीस के इंकलूट नहीं है अगर आप बिजनेस करना चाहें तो आप मार्केट में ट्राइ कर सकते हैं और GST और Transpiration कितना लगेगा जो Transpiration का मैंने आइडिया लिया है यह आपके आइडिया के लिए बता रहा हूं Transpiration एक 500 किलोमेटर पर 2 रुपे का लगबग-लग Transpiration अभी आ रहा है उसके सबसे आप कैलकुलेटर कर लें मैं अमेरे को भी 4-5 लोगों के कोटेशन आये थे मेरे पास तो उनसे यह मेरे इस्टिमेट रेट बता रहा हूं आपको यह रेट आपको यह खले टाइल्स का बिजनेस करने के लिए है आप अगर घर के लिए खरीदना चाहें तो यह पोसिबल नहीं है क्योंकि आपको एक पूरा ट्रक लेना पड़ेगा तो एक ट्रक में 26-28 टन आपको मिलेगा इसमें टाइल्स तो आप इजीली आप निकाल सकते हैं अगर आप दो बई-दो की टाइल लेंगे तो इसका वेट मेंने लिख दिया है आप 26 टन से लेके 30 टन, 40 टन तक भी अभी चल रहा है तो उसके इसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं मेरे कितने टाइल्स ट्रक में आएगी अगर 26 टन या 28 टन का में ट्रक लेता हूँ उसमें आपकी कितनी टाइल आएगी वो भी आप इससे कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं धन्यमाद दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सस्क्राइब कीजिए थैंक्स